गुड़िवनिग मैं फ्रेंड्स नमस्कार मित्रो तुड़े भी आ गुएंग करेंगे आदमी के विल के बारे में विल की उपयुक्तता, विल की गरज और विल किसने करना चाहिए इन विश्वयों पे आज जरह हम ध्यान देंगे विल जो होता है वो एक आदमी ने बनाया हुआ डॉक्युमेंट लीगल डॉक्युमेंट होता है जिसमें आदमी अपने पस्चात, अपनी प्रॉपर्टी का क्या करना इसके बारे में नोंद करता है विल जो होता है वो इंडियन सक्सेशन आक्ट 1925 और सेक्शन 2 एच गवर्ण्स दे मेकिंग आफ ए विल विल जो होता है वो इंडियन सक्सेशन आक्ट 1925 के सेक्शन 2 एच तहट एक लीगल डॉक्युमेंट करके पहचाना जाता है भारत में हिंडू, बुद्धिस्ट, सिक्क और जैन लोग जो विल बनाते है वो इंडियन सक्सेशन आक्ट तहट पहचाना जाता है मुसल्मानों को एलिए मुसलिम पर्सनल लौ गवर्ण्स मुसलिम्स तो मुसल्मान इंडियन सक्सेशन आक्ट 1925 के तहट विल नहीं बनाते हैं वो अपने मुसलिम पर्सनल लौ के इसाब से बनाते हैं दोस्तों विल क्यों बनाना चाहिए विल इसलिए बनाना चाहिए कि अपने पस्चात अपनी फैमिली में कोई जगड़े ना हो आप विल में लिख सकते हैं कि मेरी इतनी इतनी सारी प्रॉपर्टी है इतने फ्लैट है इतना लैंड है इतने सारी इंवेस्मेंट है इतना बैंक में पैसा है और उसका डिस्ट्रिबूशन उसका वितरन मैं मेरे पस्चात इस तरीके से करना चाहता हूँ ये सब चीजे विल में नोन की जाती है विल बनाते वक दो विटनेस रहना बहुत ज़रूरी है जो आपके रिलेशन में या तो आप जिने प्रापरटी में बेनिफिशरी बनाना चाहते है उनके अलावा दो लोग होने मंते है विल रライूस्टर कर सकते हो आप चाहते हो तो हाला कि इторов चाहते हो तो हाला कि इस नौत मैंचरी विल क्सेटरूरा इपन आपगे विल चाहते है विल र Gaming Catorry चाहते। 300 प्त स्थ प्रेस आपर चाहते हो इचेए प्रिश्टर तरिये विल खेज़ों झाहते है A man can write a will by his own handwriting also, जरूरत नहीं कि आप computerized typing करके ही will बनाना चाहिए, आप अपने हाथ से भी आप will बना सकते हो, आपने एक बार will बनाया और कुछ महिनों बाद या कुछ सालों बाद आपको अगर will change करना है, तो आप पहला will cancel करके दूसरा will भी नमूत कर सकते हो, दूसरा will भी ब बना सकते हो, अभी हम देखते हैं will के फाइदे क्या होते है, will बनाने के, तो सबसे बड़ा फाइदा दोस्तों यह होता है, कि आपने बनाया हुआ है, कि आप अपने पस्चा, आपकी प्रॉपरटी का कैसे विनियोग करना चाहते हो, तो इससे फैमिली के बीच में, भाई भाईों भाईों में, भाई बेहनों में, दो बेहनों में, या तो अपनी पत्नी और लड़कों में, या लड़कियों में, डिस्प्यूट नहीं रहता, क्योंकि आप क्लियर शब्दों में लिखते हो, कि आपके प्रॉपरटी का आपको कैसे विनियोग करना है, किसके लिए कैसे distribution करना है दूसरी चीज़ आप जब will बनाते हो तो उसके अंदर आप अपने सारे assets के बारे में उल्ले करते हो तो उससे ये फाइदा होता है कि कोई asset छूट नहीं जाता और ऐसी नौबत नहीं आती कि आपके family को आपके कुछ assets के बारे में जानका ही नहीं है और उनका बाद में नुकसान होए जैसे मैंने पहले बताया will में clearly लिखा रहता है clear distribution कैसे होना है वो लिखा रहता है और आप जो executor को appoint करते हो कि ये will मेरे पस्चात ऐसे ऐसे ये आदमी execute करेगा तो वो executor उसी तरीके से अपना दिया हुआ power इस्तमाल करके सब को वो will बराबर से distribute करता है और और एक बात आपको अगर कुछ पैसा charity में देना हो और आपकी family आपको विरोध करती है कि काई को देने का आपका पैसा है तो आप जब will बनाते हो तो उसमें आप ये भी नमुद कर सकते हो कि इतना पैसा मैं ये और NGO को या तो ये organization को charity में देना चाहता हूँ तो दोस्तो जैसे मैंने कल भी बताया था 40 साल की उमर के उपर के सभी लोगों ने अपना will बना के रखना जरूरी होता है अपना ये जब़ों Thank you very much! झाल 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 झाल